हेलो फ्रेंड, फिर से बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपका अपना यूट्यूब चैनल Major Target पर। तो फ्रेंड आज की इस वीडियो में हम लोग क्लास टेन के विज्ञान यानी कि साइंस का एक महत्वपूर्ण बिहार बोर्ड का मॉडल पेपर को हल करेंगे। जी हाँ दोस्तों, यानी कि जो आपका बिहार बोर्ड का मॉडल पेपर जो लॉन्च होंगे ना दोस्तों कुछ दिन बाद, तो वही मॉडल पेपर के आधार पर यहाँ पे हम लोग क्वेश्चंस को देखने वाले, ठीक है। तो ये बिहार बोर्ड के ओरिजिनल मॉडल पेपर पर आधारित सभी प्रश्न को देखेंगे। तो जो भी अभ्यर्थी इस बार फाइनल मैट्रिक बोर्ड एग्जाम देंगे 2024 में, तो ये मॉडल पेपर आपके लिए अति महत्वपूर्ण है, ठीक है। और दोस्तों ये खास करके सभी जितने भी प्रश्न यहाँ पे सेलेक्ट किए हुए हैं ना, ये सभी प्रश्न आपका एनसीईआरटी पैटर्न पर आधारित होने वाली है, ठीक है। तो जो भी अभ्यर्थी इस बार, जो भी बच्चे फाइनल मैट्रिक बोर्ड एग्जाम देंगे, तो ये क्लास आपके लिए रामबाण साबित हो सकता है। प्लीज़ दोस्तों क्लास को आपको बिल्कुल शुरू से लेकर आखिरी तक करते हुए जाना है और आपको ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करना है एक एक क्वेश्चन का आंसर फटाफट से कमेंट सेक्शन में जाके बताने का, या फिर लाइव चैट में भी बता सकते हैं। और दोस्तों यहाँ पे फटाफट से क्लास को लाइक कर दीजिएगा दोस्तों, और यहाँ पे चैनल पर नए हैं ना तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बगल में नोटिफिकेशन बेल आइकन आएगा, इसे प्रेस करके ऑल पर जरूर सेलेक्ट कर लीजिएगा, ठीक है। और दोस्तों यहाँ पे एक एक क्वेश्चन का आंसर जल्दी से फटाफट से कमेंट सेक्शन में जाके आप हमें जरूर बताइएगा। तो चलिए दोस्तों देखते हैं यहाँ पे आज के प्रथम नंबर प्रश्न से। तो फ्रेंड देखिएगा आज का फर्स्ट प्रश्न है, यहाँ पे कुछ कुछ ऐसे प्रश्न है ना दोस्तों जो कमजोर विद्यार्थी है उनके लिए यहाँ पे हार्ड हो सकता है, लेकिन यहाँ पे आपको याद हो जाएगा। तो कोशिश कीजिएगा दोस्तों एक एक क्वेश्चन को याद करने का। तो चलिए दोस्तों देखते हैं यहाँ पे आज का फर्स्ट प्रश्न, यहाँ पे आपको बताना है कि परावर्तक सतह की सूक्ष्मदर्शीय संरचना यदि समरूप ना हो तो कैसा परिवर्तन होगा, ठीक है। तो देख सकते हैं यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया गया नियमित या फिर अनियमित, और ऑप्शन सी है विसरण, और ऑप्शन डी है परिवर्तन ही नहीं होगा, ठीक है। तो फ्रेंड देखिएगा यहाँ पे परावर्तन सतह की जब सूक्ष्मदर्शीय संरचना समरूप नहीं होगा ना तो कैसा परिवर्तन होगा, विसरण परिवर्तन होगा, यानी कि यहाँ पे इसका सी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे दूसरा नंबर प्रश्न। अब आइए दोस्तों देखते हैं यहाँ पे दूसरा नंबर प्रश्न, यहाँ पे आपको बताना है कि विसरण परावर्तन में परिवर्तन के नियमों का पालन क्या होता है कि नहीं होता, वही आपको बताना है, ठीक है। यानी कि जो विसरण परावर्तन होता है ना दोस्तों उसमें परिवर्तन के नियमों का पालन होता है, ठीक है। यानी कि यहाँ पे ए वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए दोस्तों देखते हैं यहाँ पे दूसरा नंबर तीसरा नंबर प्रश्न की तरफ बढ़ चलते हैं, जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, ठीक है। तो देखिएगा प्रश्न ये कराएगी, क्या समतल दर्पण में बने प्रतिबिंब को पर्दे पर उतार सकते हैं, ठीक है। तो देखिएगा दोस्तों यहाँ पे जो आपको पता होना चाहिए समतल दर्पण में कैसा प्रतिबिंब बनता है उसको पहले आपको पता होना चाहिए, और पर्दे पर हम लोग कौन से प्रतिबिंब को उतार सकते हैं, तो वास्तविक प्रतिबिंब को जो है ना दोस्तों हम लोग पर्दे पर इजीली उतार सकते हैं, ठीक है, लेकिन काल्पनिक प्रतिबिंब को पर्दे पर नहीं उतारा जा सकता है। और दोस्तों ये जो समतल दर्पण होते हैं ना इसमें जो प्रतिबिंब बनता है हमेशा काल्पनिक बनता है और सीधा बनता है। और दोस्तों काल्पनिक जो प्रतिबिंब होता है ना उसे हम लोग पर्दे पर प्राप्त नहीं कर सकते हैं, इसलिए यहाँ पे इसका बी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा।
चलिए देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न देखिएगा जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पे आपके सामने प्रस्तुत कर रहे हैं। देखिए यहाँ पे चौथा नंबर प्रश्न यहाँ पे आपको बताना है कि नेत्र के किस दोष को दूर करने के लिए अवतल लेंस का प्रयोग किया जाता है। बहुत ही महत्वपूर्ण है, ठीक है। तो फ्रेंड आपको पता होना चाहिए यहाँ पे जो दूर, यहाँ पे क्या करा है कि नेत्र का, नेत्र के किस दोष को दूर करने के लिए अवतल लेंस का प्रयोग किया जाता है। तो अवतल लेंस का प्रयोग तब किया जाता है जब व्यक्ति निकट दृष्टि दोष से पीड़ित होता है। तो यहाँ पे देखिएगा दोस्तों ऑप्शन सी में आपका दिया गया निकट दृष्टि दोष, यहाँ पे इसका सी वाला ऑप्शन जो है ना इसका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। और दोस्तों ये निकट दृष्टि दोष में व्यक्ति को क्या होता है कि निकट की वस्तु को स्पष्ट दिखता है परंतु दूर स्थित वस्तुओं को स्पष्ट रूप से नहीं दिखाई देते हैं। इस कंडीशन में व्यक्ति क्या करते हैं कि अवतल लेंस से बने चश्मे का उपयोग लेते हैं। चलिए देखते हैं यहाँ पे पांचवा नंबर प्रश्न को देखिएगा जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो फ्रेंड यहाँ पे आपको बताना है कि आंख व्यवहार करता है, ठीक है। तो फ्रेंड जो हमारा आंख होता है ना ये व्यवहार किसके तरह करता है वही आपको बताना है, बहुत ही महत्वपूर्ण है बोर्ड एग्जाम के लिए। तो आंख जो व्यवहार करता है ना दोस्तों ये किसके तरह व्यवहार करता है, उत्तल लेंस की तरह व्यवहार करता है, क्योंकि हमारे आंख में जो है ना दोस्तों उत्तल लेंस लगा होता है, ठीक है, प्राकृतिक उत्तल लेंस। और दोस्तों जो एक प्रश्न भी पूछे जाते हैं हमारे आंख में प्रतिबिंब कैसा बनता है, वास्तविक उल्टा तथा वस्तु से छोटा बनता है, ठीक है। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं। अब चलिए दोस्तों प्यारे बच्चों, जो भी विद्यार्थी अभी तक क्लास को लाइक नहीं किए ना, क्लास को लाइक करते हुए चलिएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे छठा नंबर प्रश्न यहाँ पे आपको बताना है कि कैमरे की तरह नेत्र में प्रवेश करते प्रकाश के परिमाण नियंत्रित करता है कौन, ठीक है। तो कैमरे की तरह नेत्र में प्रवेश करते प्रकाश की परिमाण को नियंत्रित जो करता है ना दोस्तों कौन करता है वही आपको बताना है। तो देखिएगा दोस्तों ऑप्शन ए में आपका दिया कॉर्निया या फिर लेंस या फिर पुतली और ऑप्शन डी है आयरिस, ठीक है। तो इसका जो सही और सटीक आंसर हो जाएगा ना दोस्तों आयरिस हो जाएगा, जो कि यहाँ पे डी ऑप्शन में दिया हुआ है, ठीक है। यानी कि ये आयरिस जो होता है ना दोस्तों ये क्या कर, किसको नियंत्रित करता है, प्रकाश को नियंत्रित करता है। चलिए देखते हैं यहाँ पे सातवां नंबर प्रश्न क्या कराएगी। यहाँ पे आपको बताना है कि सेल परिपथ को ऊर्जा प्रदान करता है, प्रति एकांक आवेश के लिए उपलब्ध ऊर्जा के परिमाण को क्या कहते हैं, ठीक है। तो देखिएगा दोस्तों जो सेल होते हैं ना ये सर्किट को ऊर्जा प्रदान करता है, ठीक है, सही बात है। प्रति एकांक आवेश के लिए उपलब्ध ऊर्जा के परिमाण को हम लोग क्या कहते हैं वही आपको बताना है, ठीक है। तो उसे हम लोग क्या कहेंगे दोस्तों, विद्युत वाहक बल कहेंगे, ठीक है। और दोस्तों आपके एग्जाम में एक प्रश्न नहीं पूछे आते हैं कि विद्युत वाहक बल का ऐसे मात्रक क्या होते हैं, तो वोल्ट होते हैं, ठीक है। जिस प्रकार मतलब जो विभवांतर होते हैं ना उसका ऐसे मतलब वोल्ट होते हैं, उसी प्रकार विद्युत वाहक बल का भी मात्रक क्या होता है दोस्तों, वोल्ट होते हैं, क्योंकि विद्युत वाहक बल एक प्रकार का क्या होते हैं दोस्तों, विभव होते हैं, ठीक है, पोटेंशियल होते हैं। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन सातवां नंबर प्रश्न क्या कराएगी। यहाँ पे आपको बताना है कि सेल परिपथ को ऊर्जा प्रदान करता है प्रति एकांक आवेश के लिए उपलब्ध ऊर्जा के परिमाण को क्या कहते हैं वही आपको बताना है, तो विद्युत वाहक बल कहते हैं, ठीक है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन इसका बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं।
अब आइए दोस्तों देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न देखिएगा, आठवां नंबर प्रश्न क्या करा है कि यहाँ पे आपको बताना है कि कार्बन की प्रतिरोधकता की कोटि होती है, ठीक है, बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो फ्रेंड ये कार्बन की जो प्रतिरोधकता होती है ना, उसकी जो कोटि होती है दस के पावर माइनस चार होती है, यानी कि यहाँ पे इसका सी वाला ऑप्शन जो है ना इसका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए दोस्तों देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन, यहाँ पे क्या पूछा जा रहा है कि दो ओम और तीन ओम के प्रतिरोधों के संयोजन से प्राप्त सकने वाले प्राप्त हो सकने वाले प्रतिरोध होंगे। तो फ्रेंड यहाँ पे दोनों प्रतिरोधों को क्या करना है, इसको संयोजन करना है। तो सबसे पहले समांतर क्रम के लिए जो संयोजित प्रतिरोधों का जो सूत्र होते हैं दोस्तों, आर बराबर क्या होते हैं, R one plus R two होते हैं, ठीक है। और दोस्तों इसी प्रकार अगर श्रेणी क्रम में इस प्रतिरोधों को जोड़ेंगे तो इसके लिए एक फॉर्मूला का उपयोग करना होगा, एक बटा आर बराबर क्या होते हैं दोस्तों, एक बटा आर वन प्लस एक बटा are to होते हैं। और दोस्तों यहाँ पे आर वन और are to ये प्रतिरोध है दोस्तों, आर वन हो गया आपका दो ओम और दोस्तों ये are to दूसरा प्रतिरोध जो कि यहाँ पे तीन ओम दिया हुआ है, ठीक है। तो सिंपली हम लोग क्या करेंगे कि दोनों को जोड़ेंगे तो यहाँ पे दो ओम और यहाँ पे तीन ओम कितना हो जाएगा दोस्तों, पाँच ओम हो जाएगा। इसी प्रकार यहाँ पे एक बटा आर वन प्लस एक बटा are to दिया हुआ है, ठीक है। तो हम लोग इसको भी ऐड करते हैं, जैसे कि यहाँ पे एक बटा दो प्लस एक बटा तीन हो जाएगा। तो यहाँ पे दो और तीन का एलसीएम कितना हो जाएगा दोस्तों, छः हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे इसको हम लोग क्या करेंगे दोस्तों, यहाँ पे तीन हो जाएगा, फिर यहाँ पे आपका कितना हो जाएगा दोस्तों, दो हो जाएगा, ठीक है। तो तीन दो पाँच बटा छः हो जाएगा, पाँच बटा छः, ठीक है। यहाँ पे यहाँ पे किसका मान प्राप्त हुआ है दोस्तों, एक बटा आर का मान कितना प्राप्त हुआ है, पाँच बटा छः प्राप्त हुआ है, ठीक है। अगर इसको आप सीधा कीजिएगा ना तो आर का वैल्यू कितना हो जाएगा दोस्तों, छः बटा पाँच हो जाएगा। तो देख सकते हैं दो प्रतिरोधों को जब हम लोग श्रेणी क्रम में और समांतर क्रम में जोड़े तो समांतर क्रम में जोड़ने पर कितना परिमाण आया है दोस्तों, पाँच आया हुआ है, और यहाँ पे कितना आया हुआ है दोस्तों, छः बटा पाँच। तो पाँच और छः बटा पाँच देख सकते हैं कि कौन सा ऑप्शन में दिया हुआ है, ऑप्शन बी में आपका दिया हुआ है, इसलिए यहाँ पे इसका बी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए दोस्तों देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते, जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है दोस्तों। प्रश्न लेकर आया कि आपको बताना है कि किसी चुंबकीय क्षेत्र में एक धारावाही एल्युमिनियम का छड़ रखा हो तो उस पर लगने वाले बल की दिशा को किस नियम की सहायता से बतला सकते हैं, ठीक है। तो देखिएगा कोई भी चुंबकीय क्षेत्र, कोई भी मैग्नेटिक फील्ड है, उसमें एक धारावाही एल्यूमिनियम का छड़ रखा हुआ है और उस पर लगने वाले बल की दिशा को किस नियम की सहायता से बतला सकते हो, ये आपको बताना है, ठीक है। तो फ्रेंड इसे जो है ना मैक्सवेल के दक्षिण हस्त के नियम के नाम से जानेंगे, यानी कि यहाँ पे इसका ए वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न। यहाँ पे बहुत सारे प्रश्न जो ना दोस्तों आपको हार्ड लगेंगे, लेकिन यहाँ पे आपको याद कर लेना है। यहाँ पे प्रश्न एक रहा है कि विद्युत मोटर की शक्ति को बढ़ाने का सरल उपाय क्या होते हैं, ठीक है। तो फ्रेंड जो विद्युत मोटर होते हैं ना, इसकी शक्ति को बढ़ाने का जो सरल उपाय होते हैं, क्या सरल उपाय होंगे दोस्तों, नाल चुंबक को प्रबल रखना होता है, आर्मेचर में लपेटों की संख्या बढ़ाना पड़ता है, ठीक है, और बड़ी धारा प्रवाहित करना पड़ता है, यानी कि ये तीनों उपाय एक साथ होना चाहिए। यानी कि यहाँ पे डी वाला ऑप्शन इसका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न की तरफ बढ़ चलते हैं।
चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे बारह नंबर प्रश्न क्या कराए कि यहाँ पे आपको बताना है कि विद्युत चुंबकीय प्रेरण में उत्पन्न धारा की किस मतलब दिशा किस नियम से बतलाई जा सकती है, ठीक है। तो विद्युत चुंबकीय प्रेरण में जो है ना दोस्तों उत्पन्न धारा की दिशा किस नियम से बतलाई जा सकती है, बहुत ही महत्वपूर्ण है, ठीक है। तो फ्रेंड इसका जो सही और सटीक आंसर हो जाएगा ना दोस्तों क्या हो जाएगा वही आपको बताना है। तो फ्लेमिंग के दक्षिण हस्त नियम, यानी कि यहाँ पे सी वाला ऑप्शन इसका बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। अब चलिए दोस्तों देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं। तो फ्रेंड ये जो मॉडल पेपर है ना तो देख सकते हैं ये बिहार बोर्ड का ऑफिशियल मॉडल पेपर पर आधारित मॉडल पेपर को देख रहे हैं, ठीक है। इसलिए आपको क्लास को बिल्कुल आपको शुरू से लेकर आखिरी तक करते हुए जाना है। और दोस्तों यहाँ पे जो भी अभ्यर्थी जो भी बच्चे अभी तक क्लास को लाइक नहीं किए हैं ना तो जल्दी से आप फटाफट से क्लास को लाइक कर दीजिएगा। और दोस्तों चैनल पर नए हैं ना तो चैनल को क्या कीजिएगा, सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बगल में नोटिफिकेशन बेल आइकन आएगा, इसे प्रेस करके ऑल पर जरूर सेलेक्ट कर लीजिएगा, ठीक है। तो चलिए दोस्तों देखते हैं यहाँ पे तेरह नंबर प्रश्न क्या कराए कि यहाँ पे आपको बताना है कि ताप शक्ति विद्युत संयंत्र में आर्मेचर को घूर्णित करने का काम कौन करता है, ठीक है, बहुत ही महत्वपूर्ण है। जो सॉरी जो ताप शक्ति होते हैं ना दोस्तों विद्युत संयंत्र में आर्मेचर को घूर्णित करने का जो काम करता है दोस्तों कौन करता है वही आपको बताना है, ठीक है। तो फ्रेंड वाष्प और यहाँ पे देख सकते हैं संपीड़ित गर्म हवा, यानी कि ये दोनों कार्य करता है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन इसका बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न है। यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों एक प्रकार का प्रतिक्रिया दिया हुआ है H two plus C L two tends to two H C L, यह एक प्रकार का कौन सा रासायनिक अभिक्रिया वही आपको बताना है। तो यहाँ पे जो है ना दोस्तों हाइड्रोजन क्लोराइड के साथ संयोग होकर के एच सी एल अम्ल बनाते हैं। तो ये क्या हो रहा है दोस्तों, दो अभी मतलब यहाँ पे दो क्या हो रहा है दोस्तों, दो प्रतिकारक आपस में संयोग करके एकल प्रतिरोध का मतलब एकल प्रतिफल का निर्माण करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे दो या दो से छोटे छोटे अणु मिलकर कर एक बड़े अणु का निर्माण करते हैं। तो इस तरह के रासायनिक अभिक्रिया को हम लोग क्या कहेंगे दोस्तों, ये आपको बताना है। तो संयोजन प्रतिक्रिया कहेंगे, ठीक है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन इसका बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं। अब आइए देखते हैं यहाँ पे आपको बताना है कि फेरस सल्फेट के घोल से लोहा को कौन धातु विस्थापित करेगी। जो फेरस सल्फेट का घोल होता है ना दोस्तों, उससे लोहा को जो ना कौन सी धातु विस्थापित करेगी वही आपको बताना है, ठीक है। तो फ्रेंड यहाँ पे देखिएगा ऑप्शन सी में आपका दिया हुआ जिंक, यानी कि ये जिंक विस्थापित करेगी। अब चलिए देखते हैं यहाँ पे सोलह नंबर प्रश्न क्या कराएगी। यहाँ पे आपको बताना है कि कैल्शियम कार्बोनेट को कहते हैं, ठीक है। तो कैल्शियम कार्बोनेट को हम लोग क्या कहते हैं दोस्तों, आप सभी को पता होना चाहिए, ठीक है। तो कैल्शियम कार्बोनेट को चौक कहते हैं, चूना पत्थर कहते हैं, संगमरमर, यानी कि ये सभी कहते हैं, जो कि यहाँ पे डी वाला ऑप्शन इसका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं। अब आइए दोस्तों देखते हैं यहाँ पे सत्रह नंबर प्रश्न क्या कराए कि अपच का उपचार करने के लिए निम्न में से किस औषधि का उपयोग होता है, ठीक है। तो देखिएगा दोस्तों अपच का उपचार करने के लिए जो है ना दोस्तों किस औषधि का उपयोग किया जाता है वही आपको बताना है। तो, तो देखिएगा दोस्तों ऑप्शन ए में आपका दिया गया एंटीबायोटिक या फिर एंटी एंटेसिड या फिर एनाल्जेसिक या फिर एंटीसेप्टिक, ठीक है। तो अपच का उपचार करने के लिए जो ना दोस्तों कौन सी औषधि का उपयोग किया जाता है, तो एंटीसेप्टिक का उपयोग किया जाता है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन इसका बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन। यहाँ पे आपको बताना है कि निम्नलिखित में कौन क्षारक है, ठीक है। तो फ्रेंड यहाँ पे क्षारक को आपको पहचानना है, तो यहाँ पे देखिएगा जिंक ऑक्साइड, ये एक प्रकार का क्या है दोस्तों क्षारक है, जो कि यहाँ पे ए वाला ऑप्शन इसका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं। अब चलिए दोस्तों देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न। यहाँ पे टॉप लेवल के सभी प्रश्न यहाँ पे आपके सामने प्रस्तुत कर रहे हैं। जो भी अभ्यर्थी बहुत तेज है ना, तो देखते हैं आप कितना सही करने पाते हैं, क्योंकि आज के इस क्लास में टोटली यहाँ पे चालीस वस्तुनिष्ठ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस को देख रहे हैं, जिनमें ये बिहार बोर्ड पर आधारित सभी प्रश्न है, ठीक है। तो यहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करना है एक एक क्वेश्चन को आ, मतलब याद करने का, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे टॉप लेवल के क्वेश्चन आपके सामने प्रस्तुत कर रहे हैं, ठीक है। तो देख सकते हैं यहाँ पे प्रश्न ये कराएगी, आपको बताना है कि यदि आपके परिवार का कोई सदस्य अत्यधिक भोजन करने के कारण अम्लीय अम्लीयता से पीड़ित हो, तो यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है कि कौन सा उपचार सुझाएंगे, ठीक है। तो फ्रेंड अगर आपका परिवार का कोई भी सदस्य अत्यधिक भोजन करने के कारण अम्लीयता से पीड़ित होता है, तो आप जो है ना दोस्तों कौन सा उपचार सुझाएंगे, नींबू का रस या फिर सिरका या फिर बेकिंग सोडा का विलयन और धोवन सोडा का विलयन। तो फ्रेंड किसका विलयन उसको सुझाएंगे, तो बेकिंग सोडा का विलयन सुझाएंगे, जो कि यहाँ पे सी वाला ऑप्शन इसका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न क्या कराए कि यहाँ पे आपको बताना है कि उच्च अम्ल मतलब उच्च वसीय अम्लों के सोडियम लवण को क्या कहते हैं, ठीक है। तो उच्च वसीय अम्ल अम्लों के सोडियम लवण को हम लोग क्या कहेंगे दोस्तों, अपमार्जक कहेंगे, यानी कि यहाँ पे ए वाला ऑप्शन इसका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए दोस्तों देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न की तरफ बढ़ चलते हैं, जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं आपके सामने प्रस्तुत कर रहे हैं। तो फ्रेंड यहाँ पे आपको बताना है कि हेमेटाइट किस धातु का अयस्क है, ठीक है। तो फ्रेंड ये जो हेमेटाइट अयस्क होते हैं ना दोस्तों, ये किस धातु का अयस्क होते हैं, ठीक है। तो ये जो होते हैं ना दोस्तों किसका अयस्क होते हैं ये आपको बताना है। तो ये जर्मेनियम का अयस्क होते हैं, जो कि यहाँ पर डी ऑप्शन में दिया हुआ है। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं। अब आइए दोस्तों देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न क्या कराए कि धातुओं को जोड़ने में प्रयुक्त गैस है, ठीक है। तो धातुओं में मतलब धातुओं को जोड़ने के लिए जो गैस होती है ना दोस्तों, कौन सी गैस होती है, इथेन गैस होती है, मीथेन गैस या फिर इथाइन गैस होती है या फिर इथिलीन गैस होती है। तो धातुओं को जोड़ने में जो प्रयुक्त गैस होती है ना दोस्तों, कौन सी गैस होती है, इथाइन गैस होती है, जो कि यहाँ पे सी वाला ऑप्शन इसका बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं। अब आइए दोस्तों देखते हैं यहाँ पे तेईस नंबर प्रश्न क्या कराए कि यहाँ पे आपको बताना है कि उपधातु है, ठीक है। तो यहाँ पे इनमें से कौन उपधातु होगा दोस्तों, ये आपको बताना है, ठीक है। तो देखिएगा यहाँ पे ओरम या फिर अर्जेंटम या फिर यहाँ पे प्लेटिनियम या फिर लोहा, तो इनमें से जो उपधातु होगा ना दोस्तों कौन होगा, यहाँ पे देख सकते हैं इसका जो सही और सटीक आंसर हो जाएगा ना दोस्तों, यहाँ पे आपका क्या होना चाहिए, जीई होना चाहिए, ठीक है, जीई।
जी एक प्रकार का जर्मनियम एक प्रकार का क्या है दोस्तों, उपधातु है, जो कि यहाँ पे डी वाला ऑप्शन इसका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे आपको बताना है कि ओलाइक, यहाँ पे क्या है दोस्तों, ओलेइक स्टेरियक, उसके बाद यहाँ पे पमिटियम अम्ल है, ठीक है, यानी कि ये एसिड है दोस्तों, ये किस प्रकार के एसिड है, ओलियक, उसके बाद स्टेरियक, उसके बाद यहाँ पे क्या है दोस्तों, पमिटियम, ये किस प्रकार का एसिड है वही आपको बताना है, ठीक है। तो ये एक प्रकार का क्या दोस्तों, वसीय अम्ल का एसिड है, ठीक है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन इसका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए दोस्तों देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न की तरफ बढ़ चलते हैं, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है, ठीक है। यहाँ पे कोशिश कीजिएगा दोस्तों, ये टॉप लेवल के प्रश्न यहाँ पे आपके सामने प्रस्तुत कर रहे हैं। तो देखिएगा प्रश्न एक राय को आपको बताना है कि निम्नलिखित में मीथेन किसका उदाहरण है, ठीक है। तो फ्रेंड मीथेन जो है ना दोस्तों किसका उदाहरण होते हैं वही आपको बताना है, संतृप्त हाइड्रोकार्बन का या फिर असंतृप्त हाइड्रोकार्बन का या फिर एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन का या फिर अकार्बनिक यौगिक का। तो मीथेन जो होते हैं ना दोस्तों ये किसका उदाहरण होते हुए आपको बताना है, ठीक है। तो ये संतृप्त हाइड्रोकार्बन का उदाहरण होते हैं, इसीलिए यहाँ पे ए वाला ऑप्शन इसका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए दोस्तों देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न क्या करा है कि यहाँ पे आपको बताना है कि इथेन का आणविक सूत्र है सी टू एच सिक्स है, जिसमें इसमें कितने सहसंयोजक आबंध होते हैं, तो सात सहसंयोजक आबंध होते हैं, जो कि यहाँ पे बी वाला ऑप्शन इसका बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न की तरफ बढ़ चलते हैं। अब आइए दोस्तों देखते हैं यहाँ पे प्रश्न एक रहा है कि टायलिन परिवर्तित करता है, ठीक है। तो फ्रेंड ये जो टायलिन होते हैं ना दोस्तों ये किसमें किसको परिवर्तित करता है, वसा को वसा में परिवर्तित करता है, फिर मंडक को मंडक को शर्करा में परिवर्तन करता है, या फिर आपका प्रोटीन को एमिनो अम्ल में या फिर प्रोटीन को पेप्टोन में। तो ये जो टायलिन होते हैं ना दोस्तों, टायलिन ये मंड को शर्करा में परिवर्तित करता है, जो कि यहाँ पे इसका बी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए दोस्तों देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न क्या कराएगी, यहाँ पे आपको बताना है कि अवायवीय श्वसन कोशिका के किस भाग में होता है, ठीक है, बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो देखिएगा माइटोकॉन्ड्रिया में होता है या फिर कोशिका द्रव में होता है या फिर आपका हरित लवक में होता है या फिर कोशिका झिल्ली में होती है। तो फ्रेंड ये जो अवायवीय श्वसन होती है ना दोस्तों ये कोशिका के किस भाग में होता है, ठीक है, तो कोशिका द्रव में होती है, जो कि यहाँ पे इसका बी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न की तरफ बढ़ चलते हैं। अब आइए दोस्तों देखते हैं यहाँ पे उनतीस नंबर प्रश्न क्या है कि यहाँ पे आपको बताना है कि पराग नलिका का बीजांड की ओर वृद्धि करना किस प्रकार का अनुवर्तन है, बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो देखिएगा दोस्तों यहाँ पे प्रश्न एक रहा है कि पराग नलिका का बीजांड की ओर वृद्धि करना यह जो है ना दोस्तों किस प्रकार का अनुवर्तन है, एंजाइम या फिर रसायन अनुवर्तन या फिर प्लाज्मा अनुवर्तन या फिर रसायन अनुवर्तन। तो इसका जो सही और सटीक आंसर हो जाएगा ना दोस्तों ये एक प्रकार का रसायन अनुवर्तन है, जो कि यहाँ पे डी ऑप्शन में दिया हुआ है। चलिए देखते हैं यहाँ पे तीस नंबर प्रश्न क्या कराए कि यहाँ पे आपको बताना है कि अंकुरित अंकुरित हुए बीजों की वृद्धि के अग्रभाग पर उत्पन्न होता है। तो अंकुरित हुए बीजों की वृद्धि के अग्रभाग पर जो उत्पन्न होता है ना दोस्तों क्या उत्पन्न होता है, एब्सिसिक एसिड या फिर ऑक्सीज या फिर ऑक्सीन्स या फिर फ्लोरिजेंस या फिर इनमें से कोई नहीं, ठीक है। तो क्या उत्पन्न होता है दोस्तों ये आपको बताना है। तो ऑक्सीजन उत्पन्न होता है जो कि यहाँ पे बी ऑप्शन में दिया हुआ है। अब चलिए दोस्तों यहाँ पे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। यहाँ पे एक बिहार बोर्ड पर आधारित एक महत्वपूर्ण मॉडल पेपर को देख रहे हैं, इसलिए आप इस मॉडल पेपर को शुरू से लेकर आखिरी तक जरूर पढ़िएगा दोस्तों, क्योंकि आज के इस मॉडल पेपर में हम ऐसे ऐसे महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को पढ़ा रहे हैं जो आपके फाइनल मैट्रिक बोर्ड एग्जाम 2024 के फाइनल बोर्ड एग्जाम में मतलब 2024 के फाइनल मैट्रिक बोर्ड एग्जाम में 100% देखने को मिलेगा, ठीक है। इसलिए आपको क्लास को बिल्कुल आपको शुरू से लेकर आखिरी तक करते हुए जाना है दोस्तों। चलिए देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न क्या कराएगी। यहाँ पे आपको बताना है कि फूल में पौधों के नर भाग क्या मतलब नर भाग का क्या नाम होते हैं। तो देखिएगा दोस्तों प्रश्न एक रहा है कि फूल में पौधों के नर भाग का क्या नाम होते हैं, अग्रभाग या फिर आपका अंडाशय है या फिर आपका पुंकेसर और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो फूल में पौधे के नर भाग का क्या नाम होते हैं वही आपको बताना है, ठीक है। तो फटाफट से बता सकते हैं दोस्तों क्या नाम होते हैं, तो पुंकेसर नाम होते हैं, ठीक है। तो नर भाग का नाम जब भी पूछा जाएगा तो आपको पुंकेसर बता देना है। चलिए देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न क्या कराए कि यहाँ पे आपको बताना है कि विकासीय दृष्टि से हमारी समानता किससे अधिक है, ठीक है। तो विकासीय दृष्टि से हमारी समानता जो है ना दोस्तों चिंपैंजी से क्या है दोस्तों, सॉरी यहाँ पे देखिएगा इसका सही उत्तर क्या होना चाहिए, चीन के विद्यार्थी से या फिर चिंपैंजी से या फिर मकड़ी से या फिर जीवाणु से। तो विकासीय दृष्टि से हमारा समानता किससे अधिक है दोस्तों, चीन के विद्यार्थियों से अधिक है, यानी कि यहाँ पे ए वाला ऑप्शन इसका बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं। चलिए देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न क्या कर रहा है कि यहाँ पे आपको बताना है कि उभयलिंगी जंतु कौन नहीं है, बहुत ही महत्वपूर्ण है दोस्तों। तो उभयलिंगी जंतु कौन नहीं है वही आपको बताना है। तो देखिएगा दोस्तों केचुआ उभयलिंगी जंतु है, कृमि भी है और दोस्तों हाइदा भी है, यानी कि ये तीनों उभयलिंगी जंतु है, लेकिन ये मछली जो है ना दोस्तों ये उभयलिंगी जंतु नहीं है। यहाँ पे डी वाला ऑप्शन इसका बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न क्या कराएगी। यहाँ पे आपको बताना है कि पुण्य के केंद्र में अवस्थित मादा का मादा जनन अंग कौन है। तो देखिएगा दोस्तों पुण्य के केंद्र में अवस्थित मादा जनन अंग कौन है वही आपको बताना है। तो इस तरीके से इसको अच्छी तरीके से याद कर लीजिए। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन जो है ना इसका बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। चलिए दोस्तों देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न की तरफ बढ़ चलते हैं। अब आइए दोस्तों देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न क्या कराए कि यहाँ पे आपको बताना है कि निम्नलिखित में कौन एक आहार श्रृंखला बनाते हैं। तो फ्रेंड यहाँ पे आहार श्रृंखला जो बनाते हैं ना दोस्तों कौन बनाते हैं वही आपको बताना है, ठीक है। तो फटाफट से बता सकते हैं एक एक क्वेश्चन का आंसर। तो आहार श्रृंखला जो बनाते हैं ना दोस्तों घास, यहाँ पे देखिएगा दोस्तों घास को कौन खाते हैं दोस्तों, बकरी खाते हैं। फिर बकरी को कौन खाते हैं दोस्तों, मनुष्य खाते हैं, यानी कि ये जो है ना दोस्तों आहार श्रृंखला बनाते हैं। इसी तरह यहाँ पे इसको जो है ना दोस्तों करके देख सकते हैं। और यहाँ पे आहार श्रृंखला कौन ने बनाएगा, जैसे कि घास को जो है ना दोस्तों मछली खाती है, बात तो सही है, ठीक है, लेकिन मछली जो है ना दोस्तों मछली को मेढक खाते हैं।
ठीक है, ये नहीं बनाएगा, यहाँ पे आहार श्रृंखला कौन बनाएगा दोस्तों, ऑप्शन सी में आपका जो दिया हुआ है, ठीक है। इसी तरह यहाँ पे देख सकते हैं, सभी को चेक कर सकते हैं। चलिए देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न क्या कराएगी। यहाँ पे आपको बताना है कि क्योटा मतलब क्योटा प्रोटोकॉल किस गैस के उत्सर्जन के स्तर में कमी ले जाने के लक्ष्य से बनाया गया था, ठीक है, बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो फ्रेंड यहाँ पे क्योटा प्रोटोकॉल जो है ना दोस्तों किस गैस के उत्सर्जन के स्तर में में कमी मतलब कमी लाने के लक्ष्य से बनाया गया था, वही आपको बताना है। तो इसका जो सही और सटीक राइट आंसर हो जाएगा ना दोस्तों क्या हो जाएगा, ठीक है, तो यहाँ पे इसका जो सही और सटीक राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों CO2 यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन इसका बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन, पूरा यहाँ पे टॉप लेवल के प्रश्न यहाँ पे हम आपको बता रहे हैं दोस्तों। चलिए देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न क्या कराए कि यहाँ पे आपको बताना है कि यकृत से निम्न में कौन सा रक्त स्राव मतलब रस निकलता है। तो फ्रेंड यहाँ पे देखिएगा यकृत से जो ना दोस्तों निम्न में से कौन सा रस निकलता है, तो पित्त रस निकलता है, ठीक है। ऑप्शन सी में आपका दिया पित्त रस, यानी कि यहाँ पे सी वाला ऑप्शन इसका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न क्या कराए कि यहाँ पे आपको बताना है कि श्वसन की क्रिया में खाद्य पदार्थ क्या मतलब का क्या कहा क्या होता है। तो फ्रेंड श्वसन की क्रिया में जो खाद्य पदार्थ का होता है ना दोस्तों क्या होता है, विघटन होता है, जो कि यहाँ पे सी ऑप्शन में दिया हुआ है। सी वाला ऑप्शन इसका बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न की तरफ बढ़ चलते हैं। तो फ्रेंड यहाँ पे देखिएगा प्रश्न ये करा है कि अनुमस्तिष्क किस लिए उत्तरदायी है। तो फ्रेंड ये जो अनुमस्तिष्क होते हैं ना दोस्तों ये किसके लिए उत्तरदायी होते हैं वही आपको बताना है। तो ये संतुलन के लिए उत्तरदायी होते हैं, जो कि यहाँ पे ए वाला ऑप्शन इसका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए दोस्तों देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न क्या करा है कि यहाँ पे आपको बताना है कि समजात अंगों के उदाहरण है, ठीक है। तो फ्रेंड जो समजात अंग होते हैं ना दोस्तों ये किसके उदाहरण है, हमारे हाथ तथा कुत्ते के अग्रपाद, एक प्रकार के क्या है दोस्तों समजात अंग के उदाहरण है, क्योंकि जो उत्पत्ति और संरचना में समान होते हैं ना वही आपका क्या होते हैं दोस्तों समजात अंग होते हैं। चलिए देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न देखिएगा दोस्तों, प्रश्न ये कराए कि देखिएगा उत्तल दर्पण के परावर्तक सतह पर लंबवत गिरती किरणें फोकस होती है किस पर, ठीक है। जो उत्तल दर्पण के परावर्तक सतह, उत्तल दर्पण में परावर्तक सतह पर लंबवत गिरती किरणें जो है ना दोस्तों फोकस पर क्या होती है दोस्तों वही आपको बताना है, ठीक है। बहुत ही महत्वपूर्ण ये भी प्रश्न आपके बोर्ड एग्जाम के लिए, तो समांतर हो जाती है, यानी कि यहाँ पे सी वाला ऑप्शन इसका बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न यहाँ पे आपको बताना है कि किस दर्पण में केवल आभासी प्रतिबिंब बनता है, ठीक है। तो सिर्फ केवल सिर्फ और सिर्फ आभासी प्रतिबिंब जो है ना दोस्तों कौन सा दर्पण में बनता है, कौन सा मिरर में बनता है, वही आपको बताना है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिएगा दोस्तों इसका जो सही और सटीक आंसर हो जाएगा दोस्तों समतल तथा उत्तल दर्पण, यानी कि ये दोनों दर्पण में बनता है केवल आभासी प्रतिबिंब। अब चलिए दोस्तों देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न देखिएगा दोस्तों, देखिएगा प्रश्न एक रहा है कि आपको बताना है कि किस दर्पण में वास्तविक प्रतिबिंब नहीं बन सकता है, ठीक है। तो फ्रेंड आपको पता होना चाहिए किस दर्पण में वास्तविक प्रतिबिंब नहीं बन सकता है, तो केवल समतल दर्पण में वास्तविक प्रतिबिंब नहीं बन सकता है, ठीक है, क्योंकि ये समतल दर्पण में जो प्रतिबिंब बनता है ना दोस्तों अब हमेशा आभासी और सीधा प्रतिबिंब बनता है, और दोस्तों जो भी आभासी प्रतिबिंब होता है ना उसे हम लोग पर्दे पर प्राप्त नहीं कर सकते हैं।
चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं। अब आइए दोस्तों देखते हैं यहाँ पे प्रश्न एक रहा है कि यदि वोल्ट मीटर को परिपथ में श्रेणी क्रम में जोड़ा जोड़ दिया जाए तो परिपथ में मतलब बहती धारा का मान क्या होगा, ठीक है, बहुत ही महत्वपूर्ण है। वोल्ट मीटर को परिपथ में यहाँ पे हम लोग क्या कर रहे हैं दोस्तों, श्रेणी क्रम में जोड़ रहे हैं, ठीक है। तो परिपथ में जो बहती धारा का जो करंट होगा ना दोस्तों, बहाव होगा, क्या होगा, इंक्रीज या डिक्रीज या फिर क्या होगा, ठीक है। तो यहाँ पे चवालीस का जो सही और सटीक राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों लगभग शून्य हो जाएगा, डी वाला ऑप्शन इसका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न की तरफ बढ़ चलते हैं। अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं। देखिएगा पैंतालीस नंबर प्रश्न क्या करा है कि 100 वाट तथा 40 वाट के बल्ब को घरेलू परिपथ में लगाने से कौन सा ज़्यादा प्रकाशित देगा, बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो यहाँ पे 100 वाट का एक बल्ब लीजिए दोस्तों और यहाँ पे एक 40 वाट का बल्ब लीजिए। दोनों बल्ब को आपको क्या करना है दोस्तों, घर में जो इलेक्ट्रिक सर्किट होता है ना, जो आप यूज करते हैं 220 वोल्ट पर प्रत्यावर्ती धारा, ठीक है, तो कौन सा ज़्यादा प्रकाशित देगा वही आपको बताना है। तो यहाँ पे जो है ना दोस्तों कौन ज़्यादा प्रकाशित देगा, ठीक है, इसका जो सही और सटीक राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, देख सकते हो ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ एक सौ वाट वाला, ठीक है, 100 वाट वाला ज़्यादा प्रकाशित करेगी। चलिए देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न क्या करा है कि किस उप, मतलब किस उपकरण मतलब किस यहाँ पे क्या करा है दोस्तों, किसी उपकरण का वोल्टेज है, किसी भी उपकरण का जो वोल्टेज होते हैं ना दोस्तों वो क्या होते हैं, ठीक है, तो इसका जो सही और सटीक राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों उपलब्ध वोल्टेज पर निर्भर करता है, ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न की तरफ बढ़ चलते हैं। तो फिर यहाँ पे प्रश्न ये करा है कि जल शक्ति विद्युत संयंत्र में पानी के किस ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलते हैं, ठीक है, तो यहाँ पे जल विद्युत जल शक्ति विद्युत संयंत्र है, ठीक है, पानी के किस ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलते हुए आपको बताना है। तो गतिज ऊर्जा को जो है दोस्तों विद्युत ऊर्जा में बदलते हुए ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न क्या करा है कि यहाँ पे आपको बताना है कि प्रत्यावर्ती धारा जनित्र से कैसी धारा मिलती है, ठीक है। तो फ्रेंड जो प्रत्यावर्ती धारा यानी कि जो एसी करंट होते हैं ना, जनरेटर से कैसी धारा निकलती है, कैसी धारा मिलती है, तो प्रत्यावर्ती धारा ही मिलती है, ठीक है, यानी कि यहाँ पे ये वाला ऑप्शन इसका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो फ्रेंड आज की इस क्लास में जो ना दोस्तों साइंस का एक महत्वपूर्ण मॉडल पेपर को हल किए जो बिहार बोर्ड के ऑफिशियल मॉडल पेपर पर आधारित था, ठीक है, जिनमें हम लोग 48 क्वेश्चंस को देखिए दोस्तों, यहाँ पे 40 क्वेश्चन हम पहले आपको बता रहे थे गलत बता रहे थे, तो यहाँ पे 48 क्वेश्चन को यहाँ पे हम आपके सामने प्रस्तुत किए, ठीक है। और दोस्तों ये 48 क्वेश्चन जो ना दोस्तों टॉप लेवल के प्रश्न है, ठीक है, जो भी विद्यार्थी पढ़ने में तेज है या फिर कमजोर है ना, तो बहुत सारे विद्यार्थी का प्रश्न है यहाँ पे बहुत सारे विद्यार्थी जो ना दोस्तों सही नहीं कर पाए, ठीक है, मेरा गारंटी है, क्योंकि यहाँ पे बहुत ही टॉप लेवल के प्रश्न यहाँ पे हम आपके सामने प्रस्तुत किए। और दोस्तों आपको ये अक्सर ये भी पता होना चाहिए जो टॉप लेवल के प्रश्न होते हैं दोस्तों, जो हाई क्वालिटी के प्रश्न होते हैं, वो प्रश्न अक्सर एनसीईआरटी बुक से लिया जाता है। और आपके एग्जाम में जो प्रश्न प्रश्न पत्र में जो क्वेश्चंस होते हैं ना दोस्तों, वो आपका सौ परसेंट एनसीईआरटी बुक से ही लिए जाते हैं, ठीक है, इसको आपको पता होना चाहिए, ठीक है, एनसीईआरटी जो बुक होता है, सरकारी बुक जो होता है, ठीक है। और दोस्तों फटाफट से बताइए अड़तालीस परसेंट में से आपको पहले से कितना परसेंट का सही और सटीक आंसर याद है, ईमानदारी से बताना। और दोस्तों इस डब्ल्यू क्वेश्चन का आंसर क्या लगता है, स्पष्ट देखने की न्यूनतम दूरी कितनी होती है, पढ़ा चुके हैं, तो इसका आंसर जो भी लगता है तो बेझिझक जाइए कमेंट सेक्शन में बताइए फटाफट से, ठीक है।
और दोस्तों यहाँ पे जो अभ्यर्थी अभी तक जो भी बच्चे क्लास को लाइक नहीं किए तो क्लास को लाइक कर देना है, और यहाँ पे चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना है। साथ में बगल में नोटिफिकेशन बेल आइकन आएगा, इसे प्रेस करके ऑल पर जरूर सेलेक्ट कर लीजिएगा, ठीक है। तो फिर मिलती है यहाँ पे दोस्तों अगली क्लास में, अभी के लिए इतना ही दोस्तों, thank you.